दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। एक हिंदी फिल्म थी, राजनीति करने वाले लोगों को उस फिल्म से काफ़ी सीखने को मिलता है। फिल्म थी अनिल कपूर की और फिल्म का नाम था नायक। नायक फिल्म के अंदर अनिल कपूर एक बार एक दिन के मुख्यमंत्री बनते हैं। अनिल कपूर पत्रकार होते हैं और पत्रकारिता के पेशे से चलते हुए उनका एक बार सामना होता है उस समय के मुख्यमंत्री के साथ में। मुख्यमंत्री का साक्षात्कार होता है जिसके अंदर कि अनिल कपूर बतौर पत्रकार उन मुख्यमंत्री के तमाम जितने भी क्रियाकलाप होते हैं उनसे पर्दे उठाते हैं। मुख्यमंत्री उनको बना देते हैं एक दिन का मुख्यमंत्री। कहते हैं कि एक दिन मुख्यमंत्री बनकर के देखो तो पता चले। खैर, ये फिल्मी किरदार था, लेकिन इस किरदार से खासकर राजनीति करने वाले लोग, राजनेताओं को काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। और आजकल की जो बदली हुई परिवेश की राजनीति है, बदला हुआ जो राजनीतिक माहौल है, इसके अंदर जनता चाहती है कि उनके जो नुमाइंदे हों वो नायक के अंदाज में काम करें, यानी कि नायक फिल्म वाला अनिल कपूर। आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि हरियाणा के अंदर नई सरकार बने हुए नायब सिंह सैनी की जो नई सरकार बनी, उस सरकार को अपना कामकाज संभाले हुए आज लगभग 20 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। और अगर मैं ये कहूं कि मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की टीम के जो मंत्री हैं, वज़ीर हैं, खुद नायब सिंह सैनी खुद हों या उनके वज़ीर हों, वो भी आजकल नायक के अंदाज में ही नज़र आ रहे हैं। तमाम मंत्री अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में और विधानसभा क्षेत्रों से बाहर भी जनता से जुड़ी हुई समस्याएं, जनता से जुड़ी हुई सुविधाएं और जनता से जुड़े हुए काम, इन पर अगर मैं ये कह दूं कि पूरी तरह से फोकस किए हुए हैं। आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि आज पलवल के जो विधायक हैं, हरियाणा सरकार के अंदर मंत्री हैं, खेल मंत्री और युवा उद्यमिता मंत्री हैं gaurav gautam. संभवतः हरियाणा की कैबिनेट के सबसे छोटी उम्र के वजीर हैं और आज उन्होंने पलवल विधानसभा क्षेत्र के अंदर जो उनका विधानसभा क्षेत्र है उसमें एक बार फिर वो एक्शन मोड में दिखाई दिए। पलवल के नागरिक अस्पताल में पहुंचे, नागरिक अस्पताल में पहुंच करके औचक निरीक्षण किया। मैं आपको बता दूं कि स्वास्थ्य सेवाएं और इसके साथ साथ शिक्षा, ये दो ऐसे मुद्दे हैं, ये दो ऐसे मामले हैं जिससे आम जनता का, आम व्यक्ति का सरोकार रहता है। कहा जाता है कि राजकीय सुविधाएं यानी कि खासकर स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर के अगर ये दो सामाजिक सेवाएं हैं, जो सार्वजनिक सेवाएं हैं, शिक्षा और स्वास्थ्य से जुड़ी हुई, अगर सरकार इन पर काबू कर ले और ये सुविधाएं यानी कि शिक्षा और स्वास्थ्य के मामले में आम आदमी को बेहतर से बेहतर सुविधाएं मिलें तो फिर राज बदलते हुए नजर आते हैं।
Gaurav Gautam आज पलवल के नागरिक अस्पताल में पहुंचे थे। नागरिक अस्पताल में गए थे वो औचक निरीक्षण करने के लिए। हालांकि खबर नवीस वहाँ भी थे, अखबार नवीस और मीडिया के लोग, खासकर सोशल मीडिया का आजकल युग है तो सोशल मीडिया के लोग मोबाइल लेकर कहीं भी आपको मिल जाएंगे। सोशल मीडिया के लोग भी थे वहाँ पर और मीडिया के लोग भी थे। और gaurav gautam गए वहाँ पर नागरिक अस्पताल के अंदर औचक निरीक्षण करने। आनन फानन में जब जानकारी मिली वहाँ के सिविल सर्जन को, डॉक्टर जाटान है सिविल सर्जन और वहाँ के जो, अ, मेडिकल सुप्रिटेंडेंट हैं डॉक्टर सुरेश, और वहाँ के उसके बाद में चिकित्सा अधीक्षक सुप्रिटेंडेंट ऑफ मेडिकल एसएम जो हैं डॉक्टर अजय माम, ये तमाम बड़े अधिकारी भी उनके साथ बाद में मौजूद रहे। और gaurav gautam ने, जो हरियाणा सरकार के मंत्री हैं, उन्होंने जा करके आम जन के बीच में जो नागरिक अस्पताल के अंदर अपने उपचार के लिए, इलाज के लिए या ओपीडी के अंदर होते हैं और या फिर इंडोर होते हैं, इमरजेंसी से लेकर के वार्डों तक और ओपीडी से लेकर के अन्य सुविधाएं जहां होती हैं उनका जायज़ा लिया। लोगों से जानने की कोशिश की कि आखिर सुविधाएं कैसी हैं। मैं आपको बताता चलूं, जो मैंने आपको वीडियो के बीच में बता रहा था कि अगर स्वास्थ्य सेवाएं और शिक्षा सेवाएं, स्वास्थ्य और शिक्षा का जो दो मसले जो खासकर सार्वजनिक जीवन के से जुड़े हुए मसले हैं और जो सरकारी व्यवस्थाएं हैं, यानी कि जो नागरिक अस्पताल और सरकारी स्कूल, अगर ये दोनों ठीक हो जाएं, इनके अंदर व्यवस्थाएं बेहतर हो जाएं, तो फिर आम व्यक्ति का जनजीवन काफ़ी प्रभावित रहता है और उस तक एक बात पहुंच जाती है कि सरकार को उनका ध्यान है। और इसी दिशा में मैं आपसे जो बता रहा था कि gaurav gautam पहुंचे नागरिक अस्पताल के अंदर और नागरिक अस्पताल में उन्होंने जा करके कई उन लोगों से मुलाकात भी की जो प्रभावित लोग कहे जा सकते हैं। उन्होंने ओपीडी के अंदर कई लोगों से बातचीत की। आप ये देख सकते हैं फुटेज वहाँ के वीडियो हैं और मैं आपको बताऊंगा उनकी बात भी। लोगों से मिले और लोगों से मिल करके उनका हालचाल जाना। ये भी पूछा कि नागरिक अस्पताल में जो सुविधाएं मिल रही हैं उनसे वो कितना संतुष्ट हैं, दवाइयाँ कितनी हैं अस्पताल के कोटे, जो अस्पताल का नागरिक अस्पताल का जो, अ, स्टोरेज जहाँ पर की जाती है दवाइयों की, और खासकर डिस्पेंसरी फिर हो गई नागरिक अस्पताल की जहाँ से दवाइयाँ वितरित की जाती हैं। पता लगाने का प्रयास किया कि स्टोर में कितनी दवाइयाँ होनी चाहिए और कितनी हैं। लोगों से पूछा कि जो डॉक्टर दवाई लिख रहा है उनको सभी दवाइयाँ मिलती हैं या बाहर जाना पड़ता है। हालांकि व्यवस्था से काफ़ी हद तक संतुष्ट भी हुए, लेकिन जहां कमियां दिखी उनके लिए अधिकारियों को कहा भी। और जो मैं आपको वीडियो के शुरू में कह रहा था कि नायक फिल्म के किरदार से या नायक फिल्म में जो एक दिन के मुख्यमंत्री के रूप में अनिल कपूर का रोल था, चाहे वो नागरिक हो और चाहे वो जनप्रतिनिधि, दोनों को सीखने को मिलता है। हालांकि वो एक केवल फिल्म थी, और फिल्म समाज का आईना मानी जाती है। अगर अच्छी फिल्म हुआ करती हैं तो फिर उससे लोग सीखते हैं। इसलिए मैं बता रहा था कि जनप्रतिनिधि और जनता के बीच ये बात चलती है। अगर कोई ऐसा राजनेता, कोई जनप्रतिनिधि बनता है जो जनता से जुड़े मसलों को लेकर के अधिकारियों और कर्मचारियों के बीच में होता है, सरकारी व्यवस्थाओं का जायज़ा लेने के लिए होता है, सरकारी हालात को ठीक करने के लिए होता है, तो फिर जनता कहा करती है कि उनका जो नेता है वो नायक के रूप में काम कर रहा है। मैं आपको बता रहा था कि लगभग 20 दिन से ज़्यादा का समय हो चुका है और हमने पहले भी आपको कई वीडियोज़ में बताया। इसके साथ साथ आज का जो उनका नागरिक अस्पताल का था और उसके बाद उन्होंने सफाई व्यवस्था को लेकर के भी एक अभियान चलाया। उसके अंदर ज़िले के उपायुक्त भी थे, ज़िले के अतिरिक्त उपायुक्त और डीएमसी यानी कि deputy municipal commissioner mister Pilani भी थे, ज़िले के उपायुक्त डॉक्टर हरीश वशिष्ठ भी थे और तमाम अधिकारी कर्मचारी भी थे, जनप्रतिनिधि भी थे, पार्षद भी थे, जनता के लोग भी थे और सफाई अभियान चलाया गया। अगर मैं सफाई अभियान की बात कहूँ, मैंने दो चीज़ें आपसे जोड़ी थी, स्वास्थ्य और शिक्षा। तीसरा आता है इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, उसके अंदर सड़कें होती हैं, उसके अंदर विकास होता है, उसके अंदर सफाई व्यवस्था होती है। अगर ये भी बेहतरीन होती है तो फिर वो प्रदेश, उस प्रदेश के विकास के मामले में, उस प्रदेश के अंदर जन से जो जन कल्याणकारी सेवाएं होती हैं वो देने के मामले में उनको अव्वल माना जाता है। सफाई व्यवस्था का जायज़ा लिया, सफाई व्यवस्था, सफाई अभियान चलाया और लोगों को संदेश भी दिया।
हमारा प्रयास है कि पलवल स्वच्छ और सुंदर बने। हमारे इलाके के लोग, यहाँ के डीसी साहब, एडीसी साहब, सारे लोग मिलकर आज स्वच्छता अभियान की शुरुआत करी है। आपके चैनल के माध्यम से हम भी पलवल की पूजनीय जनता को आग्रह करते हैं कि हमारा इसमें सहयोग करें। हम सबको साथ लेकर पलवल को स्वच्छ और सुंदर और हरित पलवल बनाने का हमारा संकल्प है, उस पर काम कर रहे हैं। आज उसकी शुरुआत करी है। सारे अधिकारी समेत सारे लोग आज ग्राउंड पर हैं।
इस लिहाज से मैं जो आपको बता रहा था कि जब नेता जनप्रतिनिधि काम करते हैं तो हरियाणा सरकार की जो नई नायब सिंह सैनी सरकार है, हमने आपको कई बार बताया कि इसके तमाम वज़ीर, चाहे वो फरीदाबाद के अंदर राजेश नागर हों, चाहे विपुल गोयल हों, चाहे सूबे के परिवहन मंत्री अनिल विज हों, इसके साथ साथ और तमाम मंत्री, चाहे कृष्ण लाल पंवार हों, उन्होंने आदेश कर दिया सड़कों को लेकर के। मतलब सभी जो जनप्रतिनिधि और वर्तमान सरकार के जो नए वज़ीर बने हैं बीस दिन के अंदर, वो अपना कार्य करते दिखाई देते हैं। और जो मैं आपसे जिक्र कर रहा था पलवल के विधायक और हरियाणा सरकार के जो खेल उद्यमिता मंत्री की, इनके साथ दोस्तों दो बात जुड़ जाती हैं। एक तो युवा, यानी कि हरियाणा के अंदर जो मैंने आपको बताया कि जो नायब सिंह सैनी की वजारत है उसके अंदर जो वज़ीर हैं, और मैं अगर कह दूं कि हरियाणा के जो विधायक खासकर भारतीय जनता पार्टी के, उनमें अगर सबसे कम उम्र के शायद gaurav gautam होंगे। दूसरी बात आ जाती है कि gaurav gautam उस तबके का प्रतिनिधित्व करते हैं जिसको आम और साधारण माना जा सकता है।
जो उनका शुरुआत थी, राजनीतिक शुरुआत, और या आज का समय भी कहें तो एक बेहद बेहद और बेहद साधारण परिवार से चल करके, एक गरीब परिवार से चल करके, गांव के गलियारे से निकल करके सत्ता के गलियारे तक अपनी पकड़ बनाने वाले अगर लोग जनता की चिंता करते हुए मैदान में दिखाई देते हैं तो फिर वो वाकई जनता की एप्रिसिएशन का, उनकी शुभकामनाओं का और उनके बधाई का पात्र बनते हैं। आप वैसे पलवल के अंदर अगर मैं आपसे कहूँ, हरियाणा और पलवल के अंदर पिछले 20 दिनों में आप कैसा बदलाव देखते हैं? आपको क्या लगता है कि जो नए चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं, नई चुनी हुई सरकार है, ये जनता की भावनाओं पर कितना खरा उतरेगी? और आपको क्या लगता है कि क्या जन कल्याणकारी जो कार्यक्रम है और जनता से जुड़ी हुई सेवा योजनाएं, अगर इनको और बेहतर करने के लिए कौन से उपाय हो सकते हैं, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।